बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज की रेसिपी में आपको बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी macaroni paratha बनाना सिखाऊंगी। और जो macaroni लवर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही एक न्यू सी रेसिपी है। तो चलें देख लेते हैं कैसे बनती है। अच्छा, इसके लिए सबसे पहले हम डो तैयार करेंगे। तीन कप मैदा ले लें इसके लिए और इसमें दो चम्मच बेसन की शामिल कर दें। इसके बाद आधा चम्मच नमक डालें, आधा चम्मच कुटी लाल मिर्च और दो चम्मच ऑयल डाल दें। इसके बाद इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर और गूंद लें। जिस तरह से आम आटा गूंदते हैं उसी तरह से गूंदना है इसे भी। ये डो आपने नॉर्मल सी गूंदनी है, ना बहुत ज़्यादा हार्ड होनी चाहिए और ना ही बहुत ज़्यादा नर्म। तो अब डो गूंदने के बाद बाउल में थोड़ा सा ऑयल नीचे डाल दें और इसके बाद इस डो को 20 मिनट के लिए छोड़ दें सेट होने के लिए, जब तक हम चलें macaroni masala देख लेते हैं। तो इसके लिए बॉइल्ड macaroni मैंने ले ली है, तकरीबन ये डेढ़ कप बॉइल्ड macaroni है। इसके लिए हम मसाले इसके काटेंगे, जिसमें एक अदद नॉर्मल साइज़ का प्याज है वो चॉप कर लें बारीक और तीन अदद हरी मिर्च बारीक चॉप कर लें। अब ये प्याज और हरी मिर्च इस macaroni में डाल दें। बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम मसालों के साथ ये macaroni masala तैयार हो जाएगा। एक अदद बॉयल्ड एग इस तरह से काट कर और डाल दें इसमें। आधा चम्मच पिसा हुआ लहसुन डालें। मसाले देख लेते हैं, इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच पिसी लाल मिर्च, आधा चम्मच भुना कुटा ज़ीरा, एक चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा चिकन पाउडर फ्लेवर के लिए और आधा चम्मच सूखा पिसा हुआ धनिया, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच भरकर कुटी लाल मिर्च। ये मसाले इसमें शामिल कर दें। अब इन तमाम अज्जा को मिक्स कर लें। Macaroni masala हमारा रेडी हो गया है। अब हम पराठे की तरफ चलते हैं। तो पराठे बनाने के लिए देखें डो तो रेडी है बिल्कुल। तो रोलर पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करें और इसके बाद इस डो की पार्टीशन कर लें। अब इसके पेड़े तैयार करते हैं। पेड़े का साइज़ छोटा होना चाहिए, ज़्यादा बड़ा नहीं करना आपने। ये देखें इतना ही साइज़ रखना है पेड़े का। पहले सारे पेड़े बना लेते हैं, फिर उसके बाद पराठे बनाते हैं। अब रोलर पर मैदा डस्ट करें और इसके बाद पेड़े को पहले हाथ से बड़ा कर लें थोड़ा सा। इसके बाद इस रोटी को बेल लें। आम रोटी की तरह ही बेलना है बिल्कुल इसे। ये देखें रोटी पतली बेलनी है आपने इस तरीके से, ज़्यादा मोटी रोटी नहीं होनी चाहिए वरना ये पराठे में मज़ा नहीं देती। फिर फिर इसके एक साइड पर macaroni की फिलिंग रख दें और दूसरी साइड इस तरह से उठाकर इधर रख दें। इसके बाद इसकी साइड्स को इस तरह से उंगलियों से दबा दें ताकि ये सील हो जाए और macaroni कहीं से भी बाहर ना निकले। इसके बाद आप इसको इस तरह से उठाएं और इसको पैन में रख दें।
अब इसको एक साइड से इसी तरह से हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और साथ ही इस पर घी भी डाल दें आप। एक साइड से पकने के बाद इसकी साइड चेंज कर दें और ख़्याल रखें कि ये paratha जलना नहीं चाहिए, इसका कलर कहीं से ख़राब नहीं होना चाहिए, इसका कलर ऐसे ही खूबसूरत सा गोल्डन रहना चाहिए। इसके ऊपर घी डालकर और इसको फ्राई कर लें और इसके बाद इसको उतार लें। तो देखा आपने कितनी आसानी और कितना मज़ेदार हमारा macaroni paratha रेडी हुआ है। तो आप इसको हरी चटनी के साथ या फिर केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए, momziee recipes को सब्सक्राइब ज़रूर करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।